हेलो हाय आज हम लोग बहुत ही इन इनएक्सपेंसिव आइटम बनाएँगे और जिसे लॉरियल कहते हैं। अब लॉरियल कहने से हमारे दिमाग में सबसे पहले ब्यूटी प्रोडक्ट ही आता है, लेकिन मैं ब्यूटी प्रोडक्ट की बात नहीं कर रही हूँ, मैं Loreal Beads की बात कर रही हूँ। तो जो गहनों में लगाया जाता है, देखिए ये हमारा Loreal Beads है, देखिए यहाँ रंग बिरंगा है और यहाँ रेड कलर का ही है। तो इस तरह के Loreal Beads को आज हम लोग घर पर बनाएँगे। इसका उपयोग गहनों में किया जाता है और गहनों की इससे सुंदरता को बढ़ाया जाता है। वैसे यह इनएक्सपेंसिव है, लेकिन जब इसका गहनों में प्रयोग होता है तो इसका महत्व बहुत ही ज्यादा बढ़ जाता है। तो चलिए आज इसे हम लोग अभी बनाना सीखते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर क्या लिया है, लॉरियल वायर लिया है। देखिए लॉरियल वायर इस तरह होता है, इसमें दो हेड होते हैं, एक इधर और एक उधर। तो चलिए सबसे पहले इसे निकाल लेते हैं। इससे निकालने के बाद देखिए यह कुछ इस तरह है। अब हमें क्या करना है, इसे बीच में काट लेना है। कैंची की सहायता से इसे हमें बीच में काट लेना है। काटने के बाद इसमें हमें मोतियों को घुसाना है। देखिए यहाँ पर मैंने एक छोटे से मोती को घुसा दिया है। अब हमें क्या करना है, एक कोई सा भी राउंड ऑब्जेक्ट ले लेना है। तो यहाँ पर मैं एक टूथपिक ले रही हूँ। वैसे आप इस तरह के प्लास्टिक को भी ले सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ टूथपिक का इस्तेमाल करूंगी। तो इसे क्या करना है, इसमें हमें घुस घुमा देना है, इसमें इस तरह लपेट देना है, गोल घुमाकर, इस तरह गोल घुमाकर इसे, ये जो एक्स्ट्रा वायर है इसको इस बीड्स के चारों ओर हमें लपेट देना है। और ज्यादा कुछ नहीं करना है, बस इसके चारों ओर हमें इस तरह लपेट लेना और जो एक्सेस वायर होगा उसे हमें काट लेना है। तो इस तरह हमारा, देखिए इसे मैं बाद में काट दूंगी, लेकिन इस तरह हमारा Loreal Beads बनकर तैयार हो गया है। देखिए इसी तरह देखिए यहाँ पर मैंने बड़ा बनाया है। तो बड़ा बनाने के लिए क्या करना है कि लॉरियल का ये जो बीड्स होता है, ये छोटा बीड्स में हेड जो है वो फंस जाता है, लेकिन यदि आप बड़ा बीड्स लेंगे तो इसमें से इस छेद के जरिए मोती जो है वो निकल जाता है। तो उसके लिए हमें क्या करना है, सबसे पहले लॉरियल वायर को लेना है, उसके बाद इसमें एक छोटा वाला मोती को पहले डालना है।
छोटा मोती को डालने के बाद यह लॉक हो जाएगा। देखिए, ये लॉक हो गया है। अब हमें कोई सा भी बड़ा बीड्स को लगाना है। तो बड़ा बीड्स अब इसमें हम लोग डाल देंगे तो यह नीचे नहीं गिरेगा। अब हमें क्या करना है, फिर से कोई राउंड ऑब्जेक्ट लेना है और उसमें इसे रख कर गोल घुमा देना है। तो फिर से लीजिए, टूथपिक लीजिए, उसे इस तरह राउंड कीजिए, उसके बाद इसे गोल घुमा दें। ज़्यादा बना घुमाने की आवश्यकता नहीं है, बस दो बार घुमाकर इसे निकाल लें। अब क्या करें, ये जो एक्सेस जो वायर है इसे आप कैंची की सहायता से इस तरह सिरे पर काट दें। तो हमारा यह लॉरियल इस तरह बनकर तैयार हो जाएगा। इसी तरह आप जितना चाहे उतना बना लें और अपने गहनों में इसका उपयोग करें। चलिए इसका उपयोग कैसे कैसे किया जाता है उसे मैं दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड, लॉरियल का उपयोग हम किस तरह करते हैं। यहाँ देखिए, यह हैंडमेड झुमका है और इसमें मैंने यहाँ पर लॉरियल लगा दिया है। लॉरियल लगा देने की वजह से इसकी सुंदरता और भी ज्यादा निखर कर आई है। L'Oreal necklace, L'Oreal bangles, L'Oreal necklace. तो दोस्तों, आपको हमारा यह वीडियो कैसा लगा? यदि पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।